रहे हैं आपसे वो एग्जाम्स के बारे में बात करने जा रहे हैं। जैसा कि सबको पता है कि मार्च, अप्रैल और फरवरी का ऐसा महीना होता है जब पूरे देश भर में एग्जाम होते हैं। और दोस्तों ये एग्जाम हमारे बच्चों के लिए बहुत ही जरूरी होते हैं और ये सभी बच्चे जो दसवीं और बारहवीं के पेपर दे रहे हैं उनके लिए बहुत जरूरी है। तो दोस्तों आज हम जो बात कर रहे हैं ये इस विषय में बात कर रहे हैं कि हम अपना ध्यान पढ़ाई में कैसे लगाएं और हमारे एग्जाम्स कैसे अच्छे तरीके से जाएं, और एक चिंता का विषय है। तो दोस्तों ये इस बारे में मेरे दोस्त, मेरे फ्रेंड्स, मेरी टीम के लोग ये बोल रहे थे कि आप एक वीडियो इस पर जरूर बनाएं। तो मैंने काफी विचार विमर्श के बाद ये सोचा कि एक वीडियो एग्जाम्स के बारे में बनाया जाए, कैसे हम एग्जाम की तैयारी करें। तो दोस्तों आज हम इस पे पांच पॉइंट पे केवल बात करेंगे कि हम किस तरीके से एग्जाम की तैयारी करें। दोस्तों जब बच्चों के पेपर होते हैं तो ये मान के चलिए कि बच्चों के साथ साथ पेरेंट्स भी उसमें बहुत ज्यादा इन्वॉल्व होते हैं। तो दोस्तों जब एग्जाम की बच्चे तैयारी कर रहे होते हैं तो हमारे पेरेंट्स को तथा ये बहुत ही ध्यान रखने वाली बात है कि वो बच्चों को बहुत ही सहयोग करें जिससे कि वो अपने पेपर की सही तरीके से तैयारी कर सकें। तो दोस्तों आज हम केवल पांच बातों पे विचार करेंगे और मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आएगी और धीरे धीरे बच्चे इससे बहुत ज्यादा ज्ञान लेंगे, शिक्षा प्राप्त करेंगे, जिससे कि उनको फायदा होगा। दोस्तों सबसे पहला पॉइंट जो है, पढ़ने का सबसे अच्छा वक्त कौन सा है? What is the best time to study. दोस्तों सबसे पढ़ने का बेस्ट टाइम सुबह का टाइम है। जितना मैंने देखा है, मैं बहुत सालों से एजुकेशन के क्षेत्र में हूं, मैंने पहले पढ़ाया भी था और आज भी हम एजुकेशन में हैं। तो सबसे जो पढ़ने का टाइम है वो सुबह का टाइम है। हमारे पुराने बुजुर्ग, पुराने ऋषि मुनि सभी वो सुबह के टाइम पे योग किया करते थे और अपना ध्यान लगाया करते थे, जिसको हम बोलते थे ब्रह्म मुहूर्त। दोस्तों ये सुबह का टाइम होता है कि जब बहुत ही शांति होती है हर जगह, हमारा ध्यान बहुत शांत होता है, हम ध्यान लगा सकते हैं, हमारा माइंड बिल्कुल शांत होता है, खाली होता है। और वो समय दोस्तों ऐसा होता है कि साढ़े चार पांच बजे से लेकर आठ बजे तक का टाइम होता है, जो हमारे बच्चों के लिए बहुत ही जरूरी है। दोस्तों उस अगर पांच से आठ के टाइम में अगर हम पढ़ते हैं, हमारे बच्चे पढ़ते हैं, तो वो मैं ये मानता हूं कि नब्बे परसेंट चांसेज हैं कि जितना पांच से आठ के बीच में पढ़ा गया है वो बच्चों को याद रहेगा। दोस्तों जैसे ही दिन बढ़ता जाता है डिस्ट्रैक्शंस बढ़ती जाती हैं, बहुत सारी ऐसी चीजें आ जाती हैं जब हमारा ध्यान भटकना शुरू हो जाता है। पांच से आठ का पढ़ा हुआ दोस्तों आप बिल्कुल ज्यादा से ज्यादा याद रख पाएंगे और जो आठ बजे के बाद पढ़ाई होती है वो धीरे धीरे डिस्टर्बेंस की वजह से, व्यवधानों की वजह से उसमें पढ़ाई में मन बहुत कम लगता है। दोस्तों दूसरा जो बहुत ही महत्वपूर्ण पॉइंट है वो है हमें social media, say no to T V, say no to social media, no WhatsApp, no Facebook, no YouTube, no other media, Instagram and all. दोस्तों जब हमारा माइंड बिल्कुल शांत है, अगर हम इसमें इतनी सारी चीजें एक डिस्ट्रैक्शंस अपने माइंड में लेके चलेंगे तो दोस्तों ये इस बात की पूरी संभावना है कि हमारा ध्यान पढ़ाई में नहीं लगेगा। तो दोस्तों ये दो तीन महीने ऐसे होते हैं जब हम इन चीजों से दूर हो सकते हैं। आप जरा इमेजिन करके देखिए कि हम अपने दिमाग को बिल्कुल अगर इन चीजों से दूर हटा देते हैं तो हमारे दिमाग में कितना खाली चीजें होंगी जब हम अपने पढ़ाई को अपने माइंड के अंदर, अपने दिमाग के अंदर उतार सकते हैं। तो दोस्तों इन तीन महीनों में ध्यान रखना है, no T V, no Facebook, no social media, no WhatsApp. हम पूरा ध्यान उस पर लगाएंगे तो हमें एग्जाम की तैयारी करने में बहुत ही आनंद आएगा। तीसरी जो बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है दोस्तों, खान पान पे ध्यान। इन तीन महीनों के दौरान, दो महीनों के दौरान ये ध्यान रखना है कि we should say no to junk food. दोस्तों जंक फूड को हमें मना करना है, no pasta, no pizza, no burger. दोस्तों ये जो खाना है वो खाना है जो बाहर से तैयार होके आता है और आप समझ सकते हैं इसको पचने में बहुत टाइम लगता है। इस इसमें जो मसाले बहुत ज्यादा डले होते हैं, स्पाइस बहुत ज्यादा होते हैं, तो वो हमारे डाइजेशन को स्लो करते हैं। तो दोस्तों ड्यूरिंग the exam हमें केवल घर का खाना खाना है, दाल रोटी सब्जी। आप देखिएगा कि आपका, आपका डाइजेशन बहुत तेजी से चलेगा और आप आराम से रह पाएंगे और अपना पूरा का पूरा ध्यान। दूसरा चौथा जो सबसे बहुत ही महत्वपूर्ण दोस्तों बात है वो पढ़ाई का कितने समय तक किया जाए। दोस्तों ये एक बहुत ही बड़ा महत्वपूर्ण क्वेश्चन है कि हम बच्चे कितना टाइम तक पढ़ें। हालांकि दोस्तों ये एक अपने अपने बच्चे की कैपेसिटी पे डिपेंड है कि वो कितना पढ़ सकता है, बट जितना मुझे समझ में आता है कि वो हम ये एक छोटे छोटे ब्रेक्स में पढ़ाई करें। छोटे छोटे ब्रेक मीन्स हम आधा घंटा पढ़ सकते हैं, पच्चीस से तीस पैंतीस चालीस मिनट तक पढ़ सकते हैं, फिर हमें छोटा सा ब्रेक लेना है।
और उसी तरीके से ब्रेक के बाद पंद्रह मिनट हम कहीं भी एक्सरसाइज कर सकते हैं, अपना ध्यान कुछ ऐसी चीज में लगा सकते हैं, घर की एक्टिविटी में, जब हम फ्रेश महसूस करें। जब हम फ्रेश हो जाते हैं, कुछ खाना खा लेते हैं, उसके बाद फिर से हम ये कोशिश करें कि आधा घंटा पढ़ें। तो दोस्तों ये ब्रेक ले लेके अगर पढ़ाई करने से आप ये महसूस करेंगे कि आपका जो ग्रेस्पिंग पावर है बढ़ती जा रही है। आपने आधा घंटा जो पढ़ाई की है वो बहुत ध्यान से की है और वो आपको बहुत ही फायदा पहुंचाने। बहुत ही महत्वपूर्ण बात है वो है कि ये केवल एग्जाम है, ये जीवन में आती जाती रहेंगी चीजें, और हमें इस पे ये ध्यान नहीं देना कि स्ट्रेस नहीं लेना है कि आज इंग्लिश का पेपर है, आज हिंदी का पेपर, आज फिजिक्स का पेपर है, केमिस्ट्री का है। पेपर आते जाते रहेंगे, बट आपको हंसते हुए मुस्कुराते हुए बिना किसी स्ट्रेस के पेपर देने जाना है। और सबसे बड़ी बात आपको ये ध्यान रखना है दोस्तों कि पूरा का पूरा पेपर अटेम्प्ट करना है। दोस्तों बहुत ध्यान से करिए, जब कोई क्वेश्चन नहीं आता है तो उस पर ध्यान लगाएं, सोचें, क्वेश्चन को लिखें, अटेम्प्ट हंड्रेड परसेंट करें। ये मेरा वादा है दोस्तों। अगर आप इन पांच बातों पे बात अगर इन पांच बात तरीके से करते हैं तो कोई कारण नहीं है दोस्तों कि आपके नंबर ना आए। दोस्तों मैंने बहुत सारे बच्चों को देखा है कि जब एग्जाम्स का टाइम होता है, जो टॉपर्स रहे हैं वो सब किसी से भी आप बात करके देखिए, उन्होंने सबने सोशल मीडिया को छोड़ा है और पूरा ध्यान अपने पढ़ाई पे लगाया है। तो दोस्तों स्ट्रेस का बहुत ही ध्यान रखना है, स्ट्रेस ना हो। बच्चों के पेरेंट्स को भी इस बात का ध्यान रखना है कि जब बच्चा एग्जाम दे रहा है तो उस दौरान उसको किसी तरह का स्ट्रेस ना दिया जाए। उसको सारी चीजें, कोशिश ये रहे कि माहौल बहुत अच्छा रहे घर के अंदर, उससे प्यार से बात करें। और आप देखिएगा कि बच्चे के बहुत अच्छे नंबर आएंगे और वो बहुत अपना पूरा ध्यान पढ़ाई में लगाएगा, जो उसकी तैयारी में हमेशा काम आएंगी। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसको जरूर शेयर करें, अपने दोस्तों को भेजें, अपने स्टूडेंट्स को भेजें। और मुझे उम्मीद है बाकी वीडियो को शायद मैं नहीं बोलता, बट ये ऐसा है कि जब लगभग सब काफी जगह पर एग्जाम हो रहे हैं और बहुत सारे बच्चे इफेक्टेड हैं, तो मुझे उम्मीद है कि अगर इससे बच्चे कुछ ग्रहण कर पाए तो। और आपको एग्जाम की शुभकामनाएं। धन्यवाद, thank you.